अपने टाइटेनिक मूवी देखी है, वही जिसमें टाइटेनिक डूब जाती है और काफी सार लोग इसलिए डूब जाते हैं, क्योंकि रेस्क्यू बोर्ड्स और लाइफ जैकेट्स कम थे, तो जिनकों मिले वही बचे, बाकी सब डूब गए, तो आज की हमारे गैस्ट, ज ये भाई साब, एक साल में 10 लाक रूपए तक कमा लेते थे, जो महिने के रूपी 77,400 रूपी के बराबर होता था, अब ये देखते हैं, कि इनके घर का एक्स्पेंस कितना होता था, तो फिर ब्रॉसरी, स्कूल फीस, रेंट, शॉपिंग, ट्रावलिंग, लोन पेइमेंट, ये सब मिलाकर कुछ 45,000 के बराबर होता था, इनका खुद का पर्सनल एक्सपेंस कुछ 8,000 के बराबर होता था, अब ये भाई साब तो रहे लें, तो इनका घर का खर्चा हो गया रूपीज 37,000, अब इनके जाने के बाद इनकी फैमिली ने लाइफ इंशरेंस से क्लेम किया, और तो उनको कुछ 1 करोड मिल गया, फिर उनकी फैमिली ने सुचा के चलो, ये वन करोड को हम किसी आन्यूल प्लान में इन्वेस्ट कर देते हैं, ताकि उनको हर मेने, हर साल कुछ खर्चा मिलता रहा है, वो वन करोड प्लान के इसाब से उनको हर साल रूपीज 4,27,000 मिलने लग गया, जो 35,600 रूपीज पर मन्त के बराबर था, बट यहाँ पे घर का खर्चा तो 37,000 है, तो जो 27,400 रूपीज तक कामा लेते थे, इतना कामाते थे, तो तुरवा सेविंग्स भी हो जाता था, तो अब यह सेविंग्स भी नहीं मिलेंगी, क्योंकि अनुटी ही कम पढ़ रही है, उसमें खर्चा ही निकल रहा तो सेविंग कहां से होगी, तो ठीक है ना, सेविंग्स कम प बच्चे छोटे मोटे स्कूल में पढ़ लेंगे, बले ही आप उनको कुछ बनाना चाते थे, बट अब नहीं बना पाए, गरीब होने दो, और फ्रॉट्स तो बैटे ही है ना, बागी के पैसे लूपने के लिए, इन सब के बीच में, I hope कि आपका पार्टनर ठीक ठाक रहे Yes, यह सब हो सकता है अगर आपने अपना प्रॉपर लाइफ इंशरेंस कवर नहीं लिया है, in fact, बिजने स्टैंडर की एक रिपोर्ट के हिसाब से, काफी सारे इंडिन्स ने अपना करेक्ट पॉलिसी कवर ही नहीं लिया है, now you know how important it is to get प्रॉपर लाइफ इंशरेंस कवर फ ले सके, सबसे पहले पता किजिए कि आपकी after tax salary कितनी आती है, जो इस case में है, रुपी 77,440, इसमें अपने employer का PF contribution भी add करें, क्योंकि जब आप ही नहीं रहेंगे, तो आपकी job भी नहीं रहेंगी, और जो employer contribution आज की एट में आपको मिल रहा है, because of your job, वो भी नहीं मिलेगा, So for example, it is Rs. 6,000, इन डॉनों को add करेंगे, तो answer is Rs. 83,440, अब अपना खुद का खर्चा calculate करें, क्योंकि जब आप ही नहीं रहेंगे, तो आपका अपना खुद का खर्चा तो नहीं होगा, so इस case में है Rs. 8,000, इस amount को 83,440 से minus करें, तो answer आता है Rs. 75,440, ये monthly amount है, और हमें चाह को 12 से multiply करेंगे, so answer is Rs. 9,5,280, before tax amount, assuming tax rate is 12% comes to Rs. 10,28,727, इस amount का हमें insurance लेना है, so मानली जी कि अप 30 years के हैं और आपका plan था to work till you are 60 years, right, so ideally हम expect करते हैं कि you would have earned this salary every year for next 30 years, but in case of sudden events like this, हमारा सबसे बड़ा risk हो जाता है, to manage our house expenses and savings without any external source of income, so अब ये जो आपकी yearly salary है, which is expected by you for next 30 years, इसका आज की एड में present value निकालेंगे, so ये present value निकालें के लिए हमें discount rate चाहिए, right, so ये discounting rate हमने 2 rates के साब से calculate किया है, Number 1 is the inflation rate, which is 5%, you can check this on RBI website and get the latest inflation rate as well, and second is the government bond yield rate, अभी यहां पर हमारा जो time period है, that is 30 years, right, because you are 30 years and you are expecting your salary for next 30 years, so हम 30-year government bond yield check करेंगे, that I checked on investing.com and I found that it is 6.9%, अभी अगर आज की एड में आपके पास इतना पैसा मिल जाता, then probably you would have invested in secure government bonds, right, and this is the rate you are getting at present from the government bonds, so we will take this 6.9% and use that to calculate our present value, so ये दो rates, which is inflation rate of 5% and government bond yield rate of 6.9%, we calculate our discounting factor, which is 1.81%, इस discount factor को यूज करके, we calculate the present value of the future salaries, which is expected for next 30 years, and the present value of this income comes to 2.4 करोर, इतना minimum insurance cover इन भाइस आपको लेना चाहिए था, तो अगर आपको भी जानना है कि आपका correct insurance cover कितना होना चाहिए, तो आप भी इस sexual sheet को यूज किजिए और कालुट किजिए और कालुट किजिए आप प्रॉपर्ली कवर्ड है कि ने, and yes, do share your comments, whether you found it useful or not. So, correct insurance cover, calculate करने के लिए, ये simplest method है. There is another method, जिसमें we take into consideration a lot of other details as well, जैसे आपका कुछ लोन पेमेंट है, you want to settle that loan immediately, या फिर आपका कुछ गोल हैं for your kids, like your education plans, you already have some existing assets, you already have some other policies, so, वो calculation ये सभी चीज़े करता है. So, अगर आप चाहते हैं that if you want to know that calculation as well, then let me know, I can cover that calculation as well in another video. तो ये तो हो गया आपके monthly expenses का protection by a correct life insurance cover, but उस risk का क्या, जब आपकी wife को कोई भी job करने पड़े, या फिर frauds उनको उल्लू बनाकर आपके सारे पैसे हड़ापले, हाँ, अगर आपको लगता है कि मुझे क्या भुगतने दो life partner को, बच्चों को, तो बाता लग है. अगर आप चाहते हैं कि आपका life partner भी आपके जाने के बाद आपकी wealth बढ़ाए और अच्छे से maintain करे, तो घर के कामों से उनको थोड़ा छुटी दो, और ensure करो कि वो कोई अच्छे सी skills सीखे, या फिर उसको खुद का अपना business setup करने में help करो, ताकि जरुद के time पर वो एक अच्छी job करके आपकी family को manage कर सके, इसके दो फायते हैं, तो आज की 8 में आपको double income मिल जाएगा और दूसरा, जरुद के time पर उन्हें कोई भी job करके अपना गुजारा नहीं करना पड़ेगा, but yes, ensure कीजिए कि उनका business इतना कमा सके, ताकि उनका business income आपकी existing salary level के बराबर हो, अपने life partner को financial चीज़ों की जानकारी दीजिए, जैसे bank कैसे operate करते हैं, savings क्या होता है, investment क्या होता है, tax filing कैसे करते हैं, tax कैसे बचाते हैं, ये सारी information जो फिलाल आप जानते हैं और आप manage कर रहे हैं, उनके साथ भी share कीजिए, हर एक type के investment, savings या insurance में, beneficiary और nomination properly add करें, ताकि वो पैसा आपकी family को ही मिले, तो Titanic की तरह ऐसे हवा में मत सोचो, कि ये ship कभी डूबेगा ही नहीं, अपनी family ship में life jacket और rescue boat का safety net हमेशा रखिएगा,